जो लड़ा वही महान है, जो हार गया वो गिद्दड़ के समान है। ठीक है, देखिए मेरे भाई, मैं जानता हूं कि आप लोगों के ऊपर जो प्रेशर है वो बहुत ज्यादा हाई है, क्योंकि बोर्ड ने अपने टाइम टेबल को ही कुछ इस प्रकार डिजाइन किया है कि बच्चों का दिमागी उड़ गया है। ठीक है, देखिए क्या हुआ है, तीन दिन का समय बचा है। ठीक है, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस को तो वो मैथ का पेपर लेंगे, बायोलॉजी का, और फिर एक दिन गैप भी लगा के वो इंग्लिश का, फिर एक दिन गैप लगा के वो फिजिक्स का ले लेंगे, और भैया दो दिन गैप लगा के केमिस्ट्री का। तो मेन बात ये आती है कि सर ये मैथ और बायोलॉजी के बीच में जगह इतना दे दी है, तो इसमें तो भैया गधा लड़का भी तैयारी कर लिया होगा मैथ और बायोलॉजी का, लेकिन सर फिजिक्स जो हमारे लिए सबसे बड़ी बवाल है उसमें मात्र एक दिन का समय मिला है, इंग्लिश में मात्र एक दिन का समय मिला है, केमिस्ट्री में मात्र दो दिन का समय मिला है। सर इसमें हम कैसे तैयारी कर पाएंगे? ठीक है, कई ऐसे बच्चे होंगे जिनको अभी एक हफ्ता का समय मिला था ना मैथ का तैयारी करने के, उसमें भी वो मतलब ज्यादा वो टेंशन में हो गए कि एक हफ्ता में कैसे तैयारी होगा। तो तुम सोचो एक दिन में तुम इंग्लिश का तैयारी कैसे करोगे, एक दिन में तुम फिजिक्स का तैयारी कैसे करोगे, और दो दिन में तुम केमिस्ट्री का तैयारी कैसे करोगे। कितना वीडियो देखोगे, कितना चीज पढ़ोगे, डेरिवेशन सॉल्व करोगे, न्यूमेरिकल सॉल्व करोगे या क्वेश्चन आंसर याद करोगे, आप बताओ कितना पढ़ोगे? नहीं हो पाएगा भाई। आप एक दिन में कभी भी, भी आप कितना भी मतलब जो हो बुलंदर हो, आप कितना भी ताकतवर हो, आप एक दिन में कोई भी सब्जेक्ट की तैयारी नहीं कर सकते, कहा है ना वो हिंदी हो। समझ रहे मेरी बात? तो आज की इस वीडियो में हमने बहुत सोचा कल, और कल सोचने के बाद ही कल हमने पोस्टर बनाया, उसको हमने यूट्यूब पर पोस्ट किया कि तीन दिन में हम स्वाहा करेंगे तैयारी को। ठीक है, देखिए मुझे अभी बुखार भी है, मेरा अभी तबीयत खराब है, लेकिन मैंने सोच लिया है कि अभी टाइम है, यही तीन दिन में हम कुछ कर सकते हैं, उसके बाद तो जिंदगी भर तो तबीयत खराब रहेगा तो आराम तो करना ही है। तो आपके लिए हम इतना मेहनत कर रहे हैं, तो बस आप थोड़ा सा मेहनत कीजिए, आप हमारे साथ मिलकर तैयारी कीजिए। देखिए यदि आपका सपना अस्सी परसेंट है ना तो आपको हम टॉप कराएंगे, यदि आपका सपना फर्स्ट डिवीजन है ना तो आपको हम अस्सी परसेंट दिलाएंगे, और यदि आपका सपना है सिर्फ पास हो जाना तो भैया आपको हम फर्स्ट डिवीजन भी दिलाएंगे। समझ रहे मेरी बात? तो आपको ध्यान से सुनना है, आज की वीडियो सेव कर लो तुम प्लेलिस्ट में, आज की वीडियो सेव कर लो या डाउनलोड करके रख लो, क्योंकि ये वीडियो आपको टॉपर बना सकती है मेरे भाई, ये मैं लिख के देता हूं। ठीक है, देखिए अब आगे क्या होगा Deva Sir Classes चैनल पर, अब Deva Sir Classes चैनल पर अब आगे क्या होगा, हम किस तरीके से पढ़ाई करेंगे। ठीक है, अब ध्यान दीजिएगा, गधा से गधा लड़का, ठीक है, बुरा मत मानना, कमजोर से कमजोर छात्र की तैयारी में कराऊंगा मात्र तीन दिन में, बस आपको मेहनत मेरे साथ करनी होगी। ठीक है, देखिए आपसे डबल मेहनत मुझे लगेगा। ठीक है, आप सुन, तुम सोचो, वीडियो बनाऊंगा, वीडियो एडिट करूंगा, वीडियो अपलोड करूंगा, थंबनेल बनाओ, टाइटल लगाओ, टैग लगाओ, डिस्क्रिप्शन लगाओ, बहुत मेहनत है मुझे। लेकिन भैया अगर ये मेहनत से अगर एक लड़का भी बढ़िया नंबर ला देता है ना तो स्वीकार है भैया मुझे। समझ गए? चलिए तीन दिन में कैसे होगी तैयारी वो थोड़ा समझ लीजिए। मैंने आपको बता दिया कि बायोलॉजी और मैथ की पेपर होने में मात्र तीन दिन बचा है, आज के दिन छोड़ा गया आज, क्योंकि रात को ये शाम को वीडियो अपलोड कर रहा हूं, कितने तारीख को? तो पच्चीस तारीख को, तो छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस तीन बज, तीन दिन बचा, तो तीन दिन में बायोलॉजी और मैथ की तैयारी होने वाली है।
और इंग्लिश और फिजिक्स में मैंने कट इसलिए लगाया है कि इसमें कोई समय नहीं मिला है, ठीक है। एक एक दिन बीच लगा के पेपर है तो एक दिन में तुम क्या उखाड़ सकते हो, इसलिए मैंने इनको कट लगा दिया कि इसमें कोई समय नहीं मिला है। तुम सोचो ना, शाम तक पेपर दोगे साढ़े पांच बजे तक मैथ का, ठीक है, और मैथ का तुम पेपर दोगे, आओगे घर पर थाके वके, रात को तो तुम पढ़ नहीं पाओगे, खाना खा के सो जाओगे। सुबह में उठोगे तो कल के पेपर के बारे में सोच के तुम्हारा दिमाग इतना हाई होगा ना कि तुम पढ़ाई नहीं कर पाओगे। तो भैया फिजिक्स अगले दिन इंग्लिश का पेपर है, इंग्लिश का पेपर फिर दे के आओगे, फिर रात में खा के सो जाओगे, फिर अगले दिन आपका टेम्परेचर जो होगा वो हाई होगा कल की पेपर फिजिक्स के बारे में सोच सोच कर, तो उसे आप पढ़ नहीं पाओगे। इसलिए मैंने इनको काट दिया है। ये बोर्ड वाले हैं ना भैया, ये बहुत गलत कर रहे हैं आप लोगों के साथ, मैं खुल के बोल रहा हूं। इनको क्या करना चाहिए था ना, बराबर बराबर समय दे देना चाहिए था। तीन दिन फिजिक्स में भी, तीन दिन केमिस्ट्री में भी, तीन दिन मैथ में भी दे देना चाहिए था, बायोलॉजी में, समझ रहे। चलिए केमिस्ट्री में दो दिन का बचा है, और जो बच्चे दो दिन, जो बच्चे पढ़ चुके हैं पहले केमिस्ट्री थोड़ा बहुत भी पढ़े हैं, वो दो दिन में तैयारी कर सकते हैं, लेकिन जो नहीं पढ़े भैया, नहीं होगा तुमसे तैयारी दो दिन में। इसलिए आज की वीडियो बहुत खास है, तीन दिन में ऐसी होगी तैयारी Deva Sir Classes चैनल पर, जो आज तक कोई आपका ऑफलाइन टीचर नहीं कराएगा, नहीं आप कोई भी यूट्यूब चैनल ढूंढ लेना, ऐसा तैयारी कोई नहीं कराएगा। इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूं, ये वीडियो सेव कर लो, ठीक है। चलिए अब हमने क्या किया कि तीनों चीज, ती जो हमारे तीन दिन बचे हैं, इनको हमने बांट लिया है, ठीक है। ये मैं सिर्फ बता नहीं रहा हूं कि ये कर लेना, नहीं, मैं खुद कराऊंगा, इनका वीडियो मैं खुद अपलोड करूंगा, आपको कहीं ढूंढने की जरूरत, कहीं जाने की जरूरत नहीं है। बस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए, जैसे हमारा वीडियो पहुंचेगा आपका, आपके मोबाइल पर मैसेज चला जाएगा, जिससे आप एक भी वीडियो मेरा मिस नहीं कर पाओगे। और देखिए, यदि आप मुझसे पढ़ के हिंदी का पेपर दिए होंगे ना, तो आपको मालूम चल गया होगा कि Deva Sir Classes पर किस लेवल का तैयारी कराई जाती है, ठीक है। चलिए अब देखिए, आपको बात करते हैं, हमने 26 फरवरी, 27 फरवरी और 28 फरवरी, इन तीन दिन को बांट दिया है। हम तीन दिन में क्या क्या पढ़ेंगे वो थोड़ा ध्यान से दीजिएगा। हम मैथ और बायोलॉजी में, यानी कि कल 26 फरवरी बोले तो कल, और यदि आप 26 फरवरी को ये वीडियो देख रहे हो तो मानो कि आज, 27 तारीख को देख रहे हो तो मानो कि कल बीत चुका है, कल वीडियो आ चुका है ये सब, ठीक है, समझ रहे हो। तो आपको जितना जल्दी ये वीडियो देखोगे उतना ही फायदा में रहोगे, मैं यही तो बोल रहा हूं, ठीक है। चलिए अब हम 26 फरवरी को क्या क्या आपको देने वाले हैं और आपको क्या क्या पढ़ना है वो थोड़ा ध्यान से समझिएगा। 26 फरवरी को मैथ और बायोलॉजी, सबसे पहले मैथ ही बायोलॉजी हम पढ़ेंगे क्योंकि हमारा पहले मैथ ही और बायोलॉजी का पेपर होगा, ठीक है। तो मैथ और बायोलॉजी में हम क्या करेंगे कि दो नंबर और तीन नंबर वाले प्रश्नों को हम लोग क्या करेंगे, स्वाहा करेंगे, ठीक है। कल, कल 26 फरवरी है और यदि आप 26 फरवरी को देख रहे हो तो आज, आज ही आप लोगों को क्या हो गया होगा, दो नंबर और तीन नंबर वाले प्रश्न का स्वाहा हो जाएगा, ठीक है। दो दो, देखिए एक वीडियो में मैथ का दो नंबर वाला करा दूंगा, फिर तीन नंबर वाला करा दूंगा, बायोलॉजी का भी दो नंबर वाला एक वीडियो में करा दूंगा, एक वीडियो में तीन, मतलब कि दो दो वीडियो मैथ का भी और दो वीडियो बायोलॉजी का भी कल आएगा। थोड़ा सा लॉन्ग वीडियो हो सकता है, मानता हूं कि यहां पर मैथ का तो भैया एक घंटा का जा सकता है, ठीक है, और बायोलॉजी का तो भैया कोशिश करूंगा कि जितना कम हो सके, जितना आपका टाइम बर्बाद ना हो उतना मैं कोशिश करूंगा, समझ गए। चलिए अब कल ही छब्बीस फरवरी है, कल ही हम बुक वन के फिजिक्स के बुक वन के सभी सूत्र का निगमन हम पढ़ेंगे, मतलब डेरिवेशन, जो आपके बुक के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है ना, उनको हम कल ही पढ़ेंगे। थोड़ा सा ये वीडियो लंबा होगा, मैं मानता हूं कि एक डेढ़ घंटा का ये वीडियो बनेगा, बुक वन के सभी डेरिवेशन, ठीक है। मैं पहले डेरिवेशन क्यों करा रहा हूं, पहले आप डेरिवेशन करे रहेंगे ना तो आप बाद में उसका रिवीजन करके पेपर में चले जाएंगे। डेरिवेशन उसके बाद कराऊंगा, उसके बाद न्यूमेरिकल कराऊंगा, बाद में थ्योरी वाले क्वेश्चन कराऊंगा जो याद करने वाले होते हैं। समझ रहे मेरी बात? चलिए इंग्लिश में हम कल ही तैयारी करेंगे। क्या करेंगे? अनसीन पैसेज को पढ़ेंगे कि हम पेपर में अनसीन पैसेज कैसे सॉल्व करें, क्या तरीका होता है जिससे हम पंद्रह नंबर पा सकते हैं। समझ गए? तो ये रहा हमारा छब्बीस तारीख का प्लान। अब हम देखते हैं सत्ताईस तारीख का प्लान। आप स्क्रीनशॉट ले लिया करो, देखो इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो कि सर छब्बीस तारीख को क्या क्या वीडियो आने वाला है, आपको पहले से ही मालूम चल जाएगा, ठीक है। चलिए अब सत्ताईस फरवरी का देख लो प्लान, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो और देख लो आप सत्ताईस तारीख उठना और स्क्रीनशॉट में देख लेना कि क्या क्या आज वीडियो आने वाला है, वो अपना तैयार करना, ठीक है। चलिए तो 27 तारीख को मैथ और बायोलॉजी में पांच नंबर वाले और आठ नंबर वाले प्रश्न आएंगे। बायोलॉजी के जितने भी लॉन्ग क्वेश्चन हो गए जो आपके बड़े नंबर दिलाते हैं वो मैं आपको 27 तारीख को क्लियर करा दूंगा। और मैथ वालों ध्यान से सुन लो, पांच नंबर और आठ नंबर वाले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जितने भी पूछे गए हैं और जो पूछे जाएंगे वो हम करा देंगे आपको सत्ताईस तारीख को। समझ गए मेरी बात? चलिए इंग्लिश में क्या हम पढ़ेंगे सत्ताईस तारीख को? लेटर और आर्टिकल पढ़ेंगे, लेटर और आर्टिकल पढ़ेंगे, ठीक है। ये आपको दस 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 बीस नंबर दिला के जाएगा, पंद्रह नंबर अनसीन पैसेज का और बीस नंबर ये पैंतीस नंबर आपका ऐसे ही पक्का हो जाएगा। जो बच्चे इसके आगे ना भी पढ़ेंगे वो पास हो जाएंगे इंग्लिश में। समझ गए? चलिए अब हम 27 फरवरी को फिजिक्स में क्या क्या पढ़ने वाले हैं। बुक ऑल का न्यूमेरिकल, हमने बुक ऑल का डेरिवेशन पढ़ लेंगे 26 तारीख को और 27 तारीख के इसके पूरे न्यूमेरिकल हम लोग सॉल्व कर लेंगे सूत्र के साथ। आपको सूत्र का वीडियो प्रोवाइड करा दूंगा, उसके बाद न्यूमेरिकल का वीडियो प्रोवाइड करा दूंगा, कम से कम डेढ़ दो घंटा का होगा। समझ गए मेरी बात? चलिए अब 28 तारीख का प्लान क्या है वो थोड़ा ध्यान से देखिएगा। और ये इंपॉर्टेंट इसलिए है 28 तारीख क्योंकि अगले दिन ही हमारा मैथ का पेपर है, तो हमें थोड़ा ऐसे हिसाब से पढ़ना होगा जिससे हमारा मैथ का भी पेपर अच्छा चला जाए, ठीक है। तो देखिए हम क्या करने वाले हैं 28 फरवरी को, आपको मैथ का और बायोलॉजी के सभी एमसीक्यू कराने वाले हैं। दो और तीन नंबर वाले प्रश्न तो भैया 26 तारीख को करा देंगे, 27 तारीख को पांच और लॉन्ग जो क्वेश्चन वो करा देंगे। बचेगा क्या? एमसीक्यू बचेगा और सूत्र बचेगा मैथ वालों के लिए, तो वो मैं करा दूंगा 28 तारीख को। और बायोलॉजी का तो एमसीक्यू करा ही दूंगा। समझ गए मेरी बात? और डायग्राम भी इसी दिन करा दूंगा, जिस दिन इन लोगों का मैथ वालों का सूत्र कराऊंगा उस दिन आप लोगों का डायग्राम करा दूंगा। समझ गए? चलिए फिर 28 तारीख को हम इंग्लिश पढ़ेंगे। इंग्लिश जरूर पढ़ेंगे भैया क्योंकि एक दिन का समय मिला है भैया, तो इंग्लिश में हम पढ़ेंगे इंग्लिश ग्रामर। आपका वन शॉट वीडियो दे दूंगा इंग्लिश ग्रामर है, बस वही पढ़ के आपको पेपर देने चले जाना है, वहां से आपका इंग्लिश ग्रामर का काम हो जाएगा, 20-25 नंबर का काम वहां से हो जाएगा। समझ गए? चलिए फिजिक्स में हम लोग क्या करने वाले हैं 28 तारीख को, ध्यान से देखिएगा। बुक टू के ऑल न्यूमेरिकल और ऑल डेरिवेशन हम लोग बुक टू के अट्ठाईस तारीख को करने वाले हैं। हम दो दिन में तो भैया बुक वन करेंगे क्योंकि थोड़ा सा बड़ा है ये, और बुक टू को हम लोग एक ही दिन में अट्ठाईस फरवरी को ही सभी इसके न्यूमेरिकल और डेरिवेशन खलास कर देंगे। समझ गए? चलिए, तो ये तीन दिन में ऐसा काम होने वाला है। अब आप कहोगे सर फिजिक्स का और इंग्लिश का अभी तो बहुत सारे टॉपिक बचे हुए हैं, तो उनका कैसे आप लपटरा कराओगे? मान लो केमिस्ट्री तो हम दो दिन में आपको तैयार करा देंगे, लेकिन इन दोनों को तो पहले तैयारी करना पड़ेगा ना। तो देखिए ध्यान से, अब देखिए अट्ठाईस उनतीस तारीख को आप लोगों का पेपर है मैथ का और बायोलॉजी का, तब पेपर देके आओगे तो उनतीस तारीख को सो जाओगे, एक तारीख बचेगा और, और फिर दो तारीख को पेपर है, फिर तीन तारीख, यानी कि एक तारीख और तीन तारीख आपके हाथ में बचेगा। समझ गए? तो मैं एक तारीख को क्या करूंगा, ध्यान से देखिएगा, एक तारीख को इंग्लिश का ऑल क्वेश्चन आंसर करा दूंगा, जितने भी प्रोज के, पोएट्री के, सप्लीमेंट्री के जितने भी क्वेश्चन है वो मैं आपको करा दूंगा और ट्रिक वाला भी वीडियो दे दूंगा। यदि मान लो आप इनको याद ना कर पाओ, ज्यादा क्वेश्चन होंगे तो याद नहीं कर पाओगे, तो आप वो ट्रिक से भी लिख सकते हो। समझ गए? चलिए अब फिजिक्स का क्या करेंगे, हम एक फरवरी को दो नंबर वाले क्वेश्चन के लपटा करेंगे, जो थ्योरी वाले हैं, जो कि आपको एक बार में देखते ही याद हो जाएगा। समझ गए मेरी बात? चलिए अब आप दो फरवरी को इंग्लिश का पेपर देके आ जाएंगे, बचेगा तीन फरवरी, जिसे अगला दिन ही चार फरवरी को फिजिक्स का पेपर होने वाला है। तो तीन फरवरी को हम सिर्फ पढ़ेंगे फिजिक्स ही फिजिक्स, हम पूरे फिजिक्स का उस दिन रिवीजन करेंगे और फिजिक्स का एमसीक्यू हुआ, सूत्र हुआ, ये सब चीज हम पढ़ेंगे तीन तारीख को। उसके बाद आप तीन तारीख को पेपर देके आइएगा, चार तारीख को पेपर देके आइएगा, पांच और छह तारीख को हम लोग केमिस्ट्री पढ़ेंगे और सात के बाद भैया आप छुटकारा पा जाएंगे और रिजल्ट के दिन आपका तबाही रिजल्ट आएगा। समझ गए? इस तरह हम तैयारी करेंगे, इस तरह हमारा प्लान है। आपको कैसा लगा ये स्ट्रेटजी, आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और कमेंट में जरूर बताइएगा कि हाँ सर ये तरीका अच्छा रहा या खराब रहा। आपके अनुसार जो भी आ, मतलब आपकी भावना है कि हाँ सर इससे इस तरह तैयारी हमारी हो जाएगी तो ठीक है, और नहीं होगी तो भैया कुछ हमें बताना, ठीक है। देखिए हम भी सीखते हैं, ये नहीं कि हम पहले से सब कुछ सीख के आए हैं, नहीं, आप कुछ बताओगे तो उससे हम ले लेके और बढ़िया करने की कोशिश करेंगे। और यदि हमें कोई गलती आपको दिख रही है कि हाँ सर आप ये गलती कर रहे हो, तो वो भी आप कमेंट करके बताना। समझ गए? चलिए आज की वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बता देना है और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। और भैया कल से तांडव शुरू होने वाला है छब्बीस फरवरी से, तो अपने सारे मित्रों को बता दीजिए। जय हिंद और जय भारत।